Hello friends, welcome to my YouTube channel. और कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। आज हम बनाने जा रहे हैं कम तेल में परवल की ग्रेवी वाली सब्ज़ी। तो इसके लिए लिया है हमने परवल 600 ग्राम और टमाटर आधा किलो होगा। और इसको हम कुकर में उबाल लेंगे। इसके लिए हमने परवल को इस तरह से काटा है चार भाग में। इस तरह से हम कट कर लेंगे। आप देख सकते हैं, बस इसी तरह से सारे परवल को हम काट लेंगे और इसे कुकर में दो सीटी आने तक उबाल लेंगे। देखिए सारे परवल को हमने इस तरह से काट लिया है। अब चलिए इसको कुकर में डाल देते हैं उबलने के लिए। सारे परवल और टमाटर को हम कुकर के अंदर डाल देंगे और साथ ही ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक। नमक इसलिए कि ये परवल जो है थोड़ा सा नमक एब्जॉर्ब कर लें। साथ ही डाल देंगे आधा गिलास पानी। ढक्कन लगा के दो सीटी आने तक हम इसे उबाल लेंगे। यहीं पर पाँच से छः बड़े साइज़ के प्याज को भी हमने इस तरह से पतले पतले टुकड़ों में कट कर लिया है और इसके साथ ही हम लेंगे कुछ खड़े मसाले। यहाँ पर दो से तीन तेज पत्ता है और आठ से दस काली मिर्च की गोलियाँ हैं। यहाँ पर एक छोटी इलायची हमने ली है, दो से तीन लौंग और आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच मेथी। साथ ही लेंगे हम कुछ पाउडर मसाले। यहाँ पर है लाल मिर्च और ये है काली मिर्च चौथाई चम्मच, एक चम्मच हल्दी और दो चम्मच धनिया पाउडर, साथ में ही आधा चम्मच जीरा पाउडर। और जो लोग मसाले भी नहीं यूज़ करना चाहते हैं ज़्यादा तो वो सारे पाउडर्ड मसालों को छोड़ सकते हैं, वो सिर्फ खड़े मसालों को ले सकते हैं। और यहाँ पर ले सकते हैं वो अदरक लहसुन मिर्च का पेस्ट, ये तीन से चार चम्मच के करीब है। और साथ ही हमने लिया है यहाँ मखाना और कुछ टुकड़े काजू के। मखाना यहाँ हमने यहाँ पर एक कटोरी के करीब लिया हुआ है और ये साथ में लिया हुआ है कसूरी मेथी, एक चम्मच पनीर मसाला। अभी परवल उबल गए हैं तो हमने लिया है एक पैन और इसमें डालेंगे एक चम्मच के करीब तेल और साथ ही डाल देंगे यहाँ पर उबले हुए परवल। तो परवल को देखिए इस तरह से कितने अच्छे से उबल चुके हैं और पूरी तरह से ये घुले भी नहीं हैं। आप इसी तरह से उबालें दो सीटी लेकर के और ये इसी तरह से बनेंगे, बहुत ज़्यादा टूटेंगे नहीं। तो चलिए इसको डाल देते हैं पैन के अंदर। सारे परवल को पैन के अंदर डाल करके पाँच मिनट के लिए सिकने देते हैं। अब यहाँ पर पाँच मिनट हो चुके हैं तो देखिए परवल के कलर सारे चेंज होना शुरू हो गए हैं और इसी तरह से इसको उलटते पलटते हम तीन से चार मिनट और पकाएंगे ताकि थोड़ा सा और कलर इसका चेंज हो जाए।
अब इसे उलटते पलटते चलाते हिलाते डुलाते हमने इसे अच्छे से सेक लिया है और आप देख सकते हैं कि इसका कलर अच्छे से चेंज हो गया है। तो अब इस स्टेज पे हम इसको आ, निकाल लेंगे और ये तैयार हो गया है। बस इतना ही हमें सेकना है। तो चलिए इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं और सेम पैन ही लेंगे अगले प्रोसेस के लिए। पर हम कोई तेल का यूज़ नहीं करेंगे, सीधा सीधा प्याज पैन के अंदर ट्रांसफ़र कर देंगे और इसे इसी तरह से होने देंगे। और आपको जब लगे कि प्याज थोड़ा थोड़ा नीचे से लग रहा है तो जो परवल हमने उबाला था ना, उसका पानी हम थोड़ा थोड़ा ऐड कर देंगे। और यहीं पर डाल देंगे हम थोड़ा सा नमक प्याज के अकॉर्डिंग। साथ ही ऐड कर देंगे दो से तीन चम्मच परवल का जो उबला हुआ पानी था, यानी वेजिटेबल स्टॉक। दो से तीन चम्मच ही ऐड करेंगे, ज़्यादा नहीं। सबको अच्छे से मिक्स करते हुए चला लेंगे और इसे पाँच मिनट के लिए ढक देते हैं या सॉफ्ट होने तक इसे पकाएँ। अब पाँच मिनट हो चुके हैं तो इसे देख लेते हैं और आप देख सकते हैं कि प्याज सॉफ्ट होना शुरू हो गया है और इसको थोड़ा सा चला लेंगे हम। जितना हमें चाहिए वो पक गया है, आपको दिखा देते हैं। और देखिए हल्का हल्का ये ब्राउन भी हो रहा है और बस हमें इतना ही पकाना है। अब हम इसको निकाल लेते हैं एक प्लेट में और इसे ठंडा हो जाने के बाद एक अच्छी सी प्यूरी तैयार कर लेंगे। अब यहाँ पर हमने रख लिया है एक कढ़ाई। कढ़ाई में दो से तीन चम्मच तेल हमने डाल दिया है और इसे थोड़ा गर्म होने देते हैं। अब यहाँ पर डाल देंगे मेथी दाना, इसे थोड़ा सा ब्राउन होने देते हैं। और इसके बाद जीरा और सारे खड़े मसालों को हम डाल देंगे। फिर डालेंगे हम कसूरी मेथी और साथ ही डाल देंगे अदरक लहसुन मिर्च का पेस्ट और इसको अच्छे से हम भुनेंगे। और अब ऐड करेंगे यहाँ पर हल्दी, और अभी सिर्फ हल्दी ही डालना है और इन मसालों के साथ मिक्स करते हुए हम दो मिनट तक भून लेंगे। अब ये अच्छे से हो चुका है तो यहाँ पर ऐड करेंगे प्याज की प्यूरी और इसे भी चलाते हुए अच्छे से हम भून लेंगे। भूनते हुए एक से दो मिनट हो चुके हैं। अब ऐड करेंगे यहाँ पर सारे मसाले और इनको भी प्याज की प्यूरी के साथ अच्छे से मिक्स करके भुनेंगे एक से दो मिनट तक। भुनते हुए सारे मसाले एक जगह इकट्ठा होने शुरू हो गए हैं। अब यहीं पर ऐड कर देंगे टमाटर की प्यूरी। जो टमाटर हमने उबाला था उसी की ये प्यूरी है और इसको भी हम इसके साथ मिक्स करते हुए पकाएंगे।
और मिक्स करते हुए इसको पकाने के बाद अब हम यहाँ पर ऐड करेंगे ग्रेवी के अनुसार नमक। नमक हमने पहले भी ऐड किया था कुछ चीज़ों में, तो उसी अनुसार हमें नमक ऐड करना है यहाँ पर। अब आप देख सकते हैं कि ग्रेवी के अंदर उबाल आ चुका है, बुलबुले छूट रहे हैं। तब इसी स्टेज पे हम डाल देंगे जो हमने मखाना और काजू लिया था, उसको डाल देंगे और अच्छे से करेंगे सबको मिक्स। और साथ ही ये जो पनीर मसाला है उसको भी हम डाल देंगे। और सारी चीज़ों को अच्छे से इस तरह से मिलाने के बाद मखानों ने ग्रेवी को एब्जॉर्ब कर लिया है। अब यहीं पर ऐड करेंगे हम आधा गिलास या एक गिलास पानी, जितनी ग्रेवी आपको रखनी हो उतना ही आप पानी इसमें ऐड करें। तो यहाँ पर ये तैयार हो गया है। अब हम इसमें डाल देंगे सारे परवल को जो हमने फ्राई किए थे। सारे परवल को डालने के बाद हम इसे पाँच मिनट के लिए ढक के पकाएँगे। पाँच मिनट हो चुके हैं। तो देखिए इसमें अच्छे से उबाल आ चुका है और ये बन कर के रेडी हो चुकी है। देखिए इस तरह से हमने इसको चला लिया है। आप देख सकते हैं कि ये पूरी तरह से पक गया है। और अब हम करते हैं गैस का फ्लेम ऑफ और इसे सर्व कर लेते हैं एक बाउल में। और ये देखिए मैंने इसे निकाल लिया है एक बाउल में और ये देखने में कितनी सुंदर लग रही है। कोई कहेगा कि ये कम तेल में बनी हुई सब्ज़ी है, और कम तेल में बनने का मतलब ये नहीं कि ये टेस्टी नहीं है, बहुत ही टेस्टी लगेगी फ्रेंड्स। आप एक बार ज़रूर बनाएँ और बनाकर चखें ज़रूर कि ये कैसा है। तो यदि आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। And thank you.